क्या आपने कभी सोचा है दोस्तों कि बदलते जमाने के साथ लोगों का रहन सहन तो बदली रहा है साथ ही जीने का तरीका भी बदल रहा है आज कई लोग ऐसे हैं जो या तो किसी मजबूरी में जैसे नोकरी इत्यादी के कारण अकेले रहते हैं तो कुछ लोग ऐसे भी हैं जो बिना किसी मजबूरी के अपनी मर्जी से अकेले रहना पसंद करते हैं, अपने काम को सच्ची लगन से अकेले ही करते रहते हैं, जो लोग अपनी मर्जी से अकेले रहते हैं, उनमें तो बहुत कुछ बुन्यादी गुण होते हैं, ऐसे लोग जीवन में जल्दी ही बहुत कुछ हासिल भी कर लेते हैं। और दूसरी और ऐसे भी लोग होते हैं जो एक पल के लिए भी अकेला नहीं रह सकते। ऐसे लोगों का अकेला पढ़ जाना जैसे अंदेरी काल खोटरी में जीवन भर के लिए किसी केदी का पढ़ जाना। फिर एसे लोग इस भागदोड़ भरी जिंदगी में उलज जाते हैं क्योंकि इनको अकेला रहना पसंद नहीं, खुद के लिए समय ही नहीं, खुद के काम के लिए समय नहीं फिर एसे लोग यह सोच के पस्ताते हैं कि कास इस भागदोड़ भरी जिंदी से दूर होके इवार रिस्ते नातों मित्रों से दूर रहें अकले रहने की भी एक कला होती है जो आगे हम इस कहानी में जानेंगे हम केसे एकांत में रहकर अपने काम को अपने सम्मान को अपनी प्रतिश्चा को अपने उजोल भविश्य को केसे आगे बढ़ा सकते हैं हम अकले रहने के उन साथ अमुल्य गुणों के बारे में भी जानेंगे तो दोस्तों कहानी बहुती मज़ेदार है ध्यान से सुनियेगा इस से पहले कि आप इस कहानी में खो जाएं इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें एक व्यक्ति एक गुरु के पास आया और बोला गुरु देव मेरे दुख का कारण क्या है गुरु बहुती बड़े आत्म ज्यानी व्यक्ति थे गुरु ने कहा अपने आपको चीजों से चिपका लेना चीजों को पकड़ लेना और उन चीजों के प्रती आसकत होकर उसके पीछे भागना ही तुमारे दुख का कारण है उस व्यक्ति ने गुरु का धन्यवात किया और कहा गुरु देव आपने तो मेरी समश्या का शमाधान कर दिया मैं इतने दिनों से अपनी समश्या का शमाधान चाहता था आपका धन्यवाद गुरुदेव यहां काकर वह व्यक्ति वहां से जाने लगा। गुरु ने कहा पूरी बात तो सुन लो। उस व्यक्ति ने कहा नहीं गुरुदेव। आपका इसारा मिल गया बस वही काफी है। और समझदार को इसारा ही काफी होता है गुरुदेव। एक म दुख मिल रहा है गुरु ने उस व्यक्ति से पूछा तुमने ऐसा क्या किया व्यक्ति ने कहा मुझे अपने परिवार वालों से मीत्र रिस्तिदारों से दुख मिल रहा था तो मैंने उन्हें छोड़ दिया और छोड़ कर चला गया दो-चार दिन तो मुझे बहुत अच्छ ना था जितना कि उनसे दूर होकर दुखी हो गया हूँ इसलिए आज में घर वापस जाने के लिए निकला था और आपके पास आ पहुंचा आपने मुझे इतनी गलत सलहा क्यों दी गुरु देव गुरु मुस्कुराए और गुरु ने कहा तुम परिवार को छोड़ कर भाग पर ये तुमारी गलत फैमी थी कि तुम छोड़ कर भाग रहे हो वास्तों में तो तुम उन्हें लेकर भाग रहे थे व्यक्ति ने कहा पर गुरु देव मैं तो किसी को अपने साथ नहीं लाया गुरु ने कहा जो चीजे हमें दुख देती है वह कही बाहर नहीं होती यहां तुम भागे तो तुम अपने मन को साथ लेकर भागे और तुमारे मन में यह सब तुमारे साथ भागे तो तुम इन से कहीं दूर नहीं गए जब जो चीजे मन में बसी हो और वह आसपास हो तो वह जो दुख देती है वह हमें बहुत लगता है पर वह बहुत कम होता है और जब हम इन चीजों से दूर हो जाते हैं यानि छोड़ कर भाग जाते हैं तब मन उन चीजों को पाने के लिए फिर से प्रियास करने लगता है और तब यहाँ चीजे बहुत ज्यादा दुख देती है जैसे तुमें हो रहा है वेक्ति ने कहा तो गुरु देव मैं क्या करूं चीजों के साथ रहूं तो दुख चीजों को छोड़ कर जाओं तो दुख क्या मैंने सिर्फ दुख उठाने के लिए ही जन्म लिया है गुरु जोर से हसे और कहा यहाँ बात बिल्कुल सत्य है यहाँ सब सिर्फ दुख उठाने के लिए ही जन्म लेते हैं पर यहाँ भी सत व्यक्ति ने कहा गुरुदेव क्या इस सुख दुख के माया जाल से पहार निकलने का कोई रास्ता नहीं है। देखो अपने आसपास यहां किसी को जानते हो क्या व्यक्ति ने कहा नहीं यहां तो कोई भी मेरी जान पहचान वाला नहीं है। अब यहां सब भूल कर आखे बंद कर लो और अपना ध्यान यहां होने वाली आवाजों पर लगा दो। व्यक्ति ने ऐसा ही किया और जैसे ही उसने अपनी आखे बंद की और सारा ध्यान वहां हो रही आवाजों पर लगा दिया। अपन एकांत महसूस हुआ। उसे लगा कि वह इतनी बड़ी भीड में भी अकेला है। सबी आवाजों के उपर ध्यान लगाने के कारण किसी आवाज का कोई महतू नहीं था। बस आवाजे थी और वह था। उसने अपनी आखे खोली और कहा गुरु देव यहां तो मैं बिल्कुल अकेला हूँ। सब है पर कुछ नहीं है। गुरु ने कहा बस इसी तरह अकेला होना है तुम्हें। रहो सब के साथ पर भीतर से अकेले रहो। साथ में सब हो पर मन में कोई नहो। जिसने इस तरह से अकेला जीना सीक लिया। उसे कभी जीवन में दुख नहीं होते। उसे चीजे दुख नहीं देती। करो जब तुम्हें एकांत पसंद आने लगे तब इसका मतलब यह होगा कि तुम्हारा वास्तविक वजूत तुमसे मिलना चाहता है इसलिए अपने इस एकांत प्रेम का सम्मान करो गुरू बोले मैं तुम्हें साथ एसी खुबियों के बारे में बताता हूं जो अकेले रहने की तुलना में खुद के प्रती ज्यादा जागरू होते हैं वो खुद के सोभाव और आच्रण के बारे में ज्यादा घहराई से जानते हैं एसा इसलिए होता है क्योंकि जब हम अकेले होते हैं तो हमें खुद के बारे में सोचने का काफी समय मिल जाता है जिससे हम खुद क वेवहार को अच्छे से समझ पाते हैं एकांत में रहने वाले लोग उतकी कमजोरी और ताकत को भी अच्छे से जान पाते हैं जिससे वो दूसरे लोगों की तुलना में किसी भी खराब परिस्तिती का सामना ज्यादा अच्छे से कर सकते हैं गुरू ने कहा अकेले रहने वाले लोगों की दूसरी खुबी है कि ये सकारतमक सोच वाले लोग होते हैं देखो जब बहुत से लोग हमारी साथ होते हैं तो वहां एक दूसरे से तुलना जलन गहमन लालज जैसे कुविचार अपने आप ही मन में आने लगते हैं और फिर इनसान इन विचारों की बस में आकर उल्टे सिधे काम करने लगता है हाला कि एसा नहीं है कि एकांत मेराने वाले लोगों के मन में ये विचार नहीं आते लेकिन क्योंकि वो अकेले हैं इसलिए दूसरों से तुलना जलन गहमन जैसे विचार उनके मन में दूसरों की तुलना में थोड़ा कम आते हैं साथ ही अकेले रहने की वज़े से उन्हें खुद के बारे में सोचने का ज्यादा समय मिल जाता है जिससे वो अपने नकारत्मक विचारों को पहचान कर उन्हें कम कर सकते हैं जिसके कारण एसे एकांत में रहने वाले लोग ज्यादा सकारत्मक होते हैं अकेले रहने वाले लोगों की तिसरी खासियत कि ये लोग ज्यादा अनुसासित और आत्म निर्बर होते हैं क्योंकि अकेले रहने वाले लोगों को अपने ज़्यादतर काम खुद से ही करने पड़ते हैं, इसलिए ये दुसरों की तुलना में ज़्यादा आत्म निर्बर होते हैं, साथ ही ऐसे लोगों को दुसरों का काम भी पसंद नहीं आता, ये अपना काम खुद करने पर ही वरुसा करते हैं, साथ ही ये लोग कोसिस भी क अकेले होने की वज़े से एसे लोग एक निस्चित दिन्चरिया का पालन भी करते हैं जिससे ये लोग ज्यादा विवस्तित होते हैं और ये भी इनके अनुसासित होने का एक कारण है। हूए हैं उन सभी को एकांत में रहना पसंद था क्योंकि पैसिप ने अंदर की आवाज सुन पाता है। इनका वेक्तितु सबसे अलग, सबसे हटकर होता है और वे लोग जो जादातर दुसरे लोगों के साथ रहते हैं या अकले रही नहीं पाते, वो कितनी भी कोशिस कर ले लेकिन जाने अंजाने में ही सही लेकिन दुसरों के वेक्तितु का कुछ हिस्सा उनके अंदर आ ही जाता है दुसरों की आदते, दुसरों के विचार उनके अंदर प्रवेस करी जाते हैं जिससे उनके वेक्तितु में वो अनुठापन, वो निरालापन नहीं आ पाता उनका वेक्तितु कई सारे लोगों के वेक्तितु का मिस्रण होता है पर क्यूंकि एकांत में रहने वाले लोग अपना ज्यादतर समय अपने सांद बिताते हैं इसलिए ये दुसरों की बातो और वीचारों से बहुत ही कम परभावित होते हैं इनके अपने जीवन को जीने के बनाए नियम और काईदे होते हैं जिनका ये पालन करते हैं ये किसी से भी आसानी से प्रबावित नहीं होते हैं यसलिए ऐसे लोगों की सकसियत सबसे हटकर सबसे अलग होती है इसलिए इनके वेवार में एक अलगी निरालापन होता है जो किसी दुसरे विक्ति को पसंद भी आ सकता है और नहीं भी गुरु बोले छटी खासियत जो एकांत में रहने वाले लोगों में पाई जाती है अकले रहने वाले लोगों के दुसरों के साथ रिष्टे बहुती गहरे और मजबूत होते हैं हलाकि अकले रहने वाले लोग जादा लोगों से अपने संबंद नहीं बनाते हैं लेकिन ये जितने भी लोगों से संबंद बनाते हैं सच्चे दिल से बनाते हैं एसे लोगों के बहुती कम दोस्तों होते हैं लेकिन जितने भी होते हैं ये उनसे अपनी दोस्ती पूरी इमानदारी से निभाने की कोशिस करते हैं। अक्सर लोगों को यह लगता है कि एकांत में रहने वाले लोग बहुत कम बात करते हैं। लेकिन उनसे पूछिये जिनसे ये दिल से जुड़े होते हैं कि उनसे कितनी बाते करते हैं. ऐसे लोग इन्हें अपना मान लेते हैं और वो इनके सामने अपने पूरे दिल की बात रग देते हैं. अकेले रहने वाले लोग बहुती कम लोगों के साथ संबन्द तो रखते हैं लेकिन जरुरत पढ़ने पर वो अपनी तरफ से पूरी मदद करने के लिए भी तेयार रहते हैं इसलिए इनके रिस्ते कम लोगों से तो होते हैं लेकिन जिनके भी साथ होते हैं बहुत मजबूत होते हैं अगली खासियत अकेले रहने वाले लोग मानसिक तोर पर और भावनात्मक रूप से बहुत मजबूत होते हैं क्योंकि उन्हें पता होता है कि अगर आज कोई समस्या उनके उपर आती है तो उन्हें अकेले ही उस समस्या से निपटना पड़ेगा एसा बार बार करने से उनके अंदर खुद के प्रती आत्मविश्वास बढ़ जाता है और आत्मविश्वास हुआ आत्मसमान के बनने से वे मानसिक और भावनात्मक तोर पर और मजबूत होते चले जाते हैं और वो ये मान लेते हैं कि एसी कोई भी समस्या नहीं है जिसे वो अपनी द्रड़ इक्षा सकती के दम पर हरा न सके और यही एक सोच उन्हें दुसरों से अलग बनाती है इतना कहने के बाद गुरु चुप हो गए तो उस वेक्ति ने कहा गुरुदेव आपकी सारी बाट ठीक है लेकिन ये कब कहा जा सकता है कि अकेलापन एक वरदान है यहाँ सुनकर गुरु ने क होते हैं तब हम खुद के साथ होते हैं और जब हम खुद के साथ होते हैं तभी हम अपने समय का सद्विप्योग खुद का आकलन खुद के सोक सभी बातों पर अच्चे से ध्यान दे सकते हैं अपनी कमजोरियों पर भी काबू पा सकते हैं या ऐसा कह सकते हैं कि सच में अच देती है जब तक की हम उसे पा ना ले और जब हम उसे पा लेते हैं तब वह में हम से छूटन जाए और जब वह मसे छूट जाती है तब वह फिर से हमें दुख देती है उसکे जाने का दुख जो बहुत गहरा होता है जीवन भर हम एक चीज़ को पकड़ते हैं फिर दुसरी चीज़ को पकड़ते हैं तीसरी चीज़ को पकड़ते हैं और पीछे की चीज़ों को विदा करते रहते हैं इसी तरह हम सुख पकड़ते हुए दुख को पकड़ते चलते हैं पर जिस व्यक्ति ने अकेला सिक्षन में हमें जरूर बताएं और अच्छी लगी हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तो मिलते हैं अगली कहानी